समाजवादी पार्टी कह रही है कि रामपथ के निर्माण में भ्रष्टाचार हुआ है, इसलिए सड़कें धंस गई है। लेकिन जब हमने इस बारे में और जानकारी इकट्ठा करने की कोशिश की तो पता ये चला कि सड़कें वहां पर धंसी है जहां पर जल निगम की ओर से गहरी सीवर लाइन के लिए मैनहोल बनाए गए थे। मैनहोल के पास जहां जॉइंट थे वहां पर पानी का रिसाव हुआ और इसी वजह से वहां पर सड़कें धंस गई। सड़क धंसने पर उसके मरम्मत का काम भी युद्ध स्तर पर शुरू हुआ।
ayodhya का ये रामपथ है जो सादतगंज से नया घाट तक जाता है, तेरह किलोमीटर लंबा है। दो दिन की बारिश में यहाँ पर करीब एक दर्जन गड्ढे हो गए हैं। इस तरह के गड्ढे पूरी सड़क पे दिखाई दे रहे हैं। अब पी डब्ल्यू डी ये कह रही है कि यहाँ पर जब ये रामपथ बनाया गया तो सीवर लाइन डाली गई, जिसके लिए काफी गहरे गड्ढे खोदे गए, करीब छह से आठ मीटर गहरे गड्ढे, और उसके बाद जो मैनहोल बनाया गया उसको बालू से भरा गया। अब तरीका ऐसे होता है कि जो मैनहोल में बालू भरी जाती है वो कोन शेप में होती है, यानी नीचे ज्यादा और ऊपर पतला हो जाता है। बारिश हुई तो ये जो बालू है ये पहले ठीक से सेटल नहीं हुई थी, और इस बार प्रशासन ये कह रहा है कि दो दिनों में प्री मानसून बारिश करीब तीन सौ मिलीमीटर ayodhya में हुई, बहुत तेज बारिश हुई, जिसकी वजह से सड़कों पे इस तरह के गड्ढे हो गए हैं। अब पूरी सड़क पे आप जब इस रास्ते आगे चलेंगे तो आपको ऐसे बहुत सारे गड्ढे दिखाई देंगे, लेकिन प्रशासन ने फौरन यहाँ पर हरकत में आया है और ये गड्ढे पूरे रास्ते भरे जा रहे हैं, क्योंकि श्रद्धालु ayodhya में अभी भी बहुत आ रहे हैं मंदिर में दर्शन करने के लिए।
ayodhya में वैसे तो हर रोज बारिश हो रही है, बादल जमकर बरस रहे हैं, लेकिन बीते दो दिन में सामान्य से ज्यादा बारिश हुई है। मौसम विभाग के मुताबिक बाईस जून की रात ayodhya में एक सौ दो मिलीमीटर बारिश हुई, तो वहीं पच्चीस जून की रात को एक सौ छिहत्तर मिलीमीटर बारिश हुई, जिससे ayodhya पानी पानी हो गया। हनुमानगढ़ी तक में पानी भर गया। इससे लोगों को परेशानी का सामना भी करना पड़ा।
कहाँ से आए हैं आप?
वेस्ट बंगाल।
वेस्ट बंगाल से। क्या नाम है आपका?
किरण भट्टाचार्य।
अच्छा, तो यहाँ आए होंगे ayodhya के बारे में पहले भी आए ayodhya? पहली बार आए?
दूसरी बार आए हैं।
दूसरी बार आए। तो ayodhya के बारे में इतना सुना होगा, यहाँ कैसा दिख रहा है?
बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा लगा है यहाँ पे सब चीज। सिर्फ ये थोड़ा सा प्रॉब्लम है पानी का, ये समस्या समाधान हो जाए बस, और कुछ नहीं।
तो आप लोग कहाँ रुके? वहाँ कितना पानी आ गया?
हम लोग जहाँ रुके हुए होटल के अंदर पानी नहीं है, लेकिन रास्ते पे पूरा पानी भरा हुआ है। प्रॉब्लम हुई है फैमिली लेकर के मम्मी लोग को। कल रात तक पंप चल रही है, पंप से पानी थोड़ा निकल गई है तो थोड़ा रिलीफ हुई है।
कमरों में पानी भर गया?
नहीं, कमरों में पानी नहीं रुकी है, बाहर पानी है।
बाहर पानी है।
अब सवाल ये है कि आखिर ayodhya में वाटर लॉगिंग की इतनी समस्या क्यों आ रही है? रामनगरी कैसे पानी पानी हो गई है? मैं आपको बता दूं कि इस समय ayodhya को रीडेवलप किया जा रहा है, नई नई सड़कें बनाई जा रही हैं, इसके लिए सीवर लाइन डालने का भी काम चल रहा है। जरा बड़ी स्क्रीन पर आपको लिए चलते हैं और इसके चलते जो सड़कें हैं, जो घर हैं, आ, उनके अंदर पानी दाखिल हो रहा है। कई सारी जगह पे चूंकि नई सड़कों का निर्माण हो रहा है, दुकानों के लेवल को भी जो है अभी ऊपर करने की कोशिश की जा रही है। अब मैं इसे इस तरीके से समझाती हूँ, जब सड़कों पर काम होता है तो आप देखते हैं कि पहले सड़कों की खुदाई होकर फिर नए सिरे से उसमें डामर डालना या बजरी गिट्टी डालने का काम नहीं होता है। सड़क के ऊपर सड़क बना दी जाती है। उस चक्कर में होता यह है कि सड़कों का लेवल ऊपर होता जाता है और जो घर है, जो दुकान है, उसका लेवल धीरे धीरे करके नीचे होता जाता है। अपने आप जो पानी सड़क पर भरेगा वो धीरे धीरे बहकर निचले इलाके में चला जाएगा, जो अभी इनके साथ हो रहा है। लोगों के घर में, दुकानों में पानी दाखिल हो रहा है। घर की नालियां जिनको सीवर से कनेक्ट करना था, अभी वो काम पूरा नहीं हो पाया है और सीवर कनेक्शन ना होने की वजह से भी बारिश का पानी पूरी तरह से ड्रेन नहीं हो पा रहा है।
दूसरे के घर हैं, हमारा तो पूरा घर ही डूब गया है।
अच्छा, कहाँ है घर आपका?
उधर उस साइड है हमारा घर। हम ये दूसरे के घर दो दिन से हैं, कोई जो कपड़ा पहने बस यही कपड़ा बचा है हमारे यहाँ, और सारा
हमारे पास खाने पीने की कोई व्यवस्था नहीं, इतनी अव्यवस्था है। हर साल का यही होता है, यही होता है हर साल का।
ये खाली दस मिनट के पानी का असर है इतना ज्यादा, और कहीं एक दिन पानी बारिश हो तो और भी ज्यादा भर जाएगा।
हम लोग कहाँ जाएं कुछ पता ही नहीं है हम लोग। इतने छोटे छोटे बच्चे हैं, इतनी प्रॉब्लम, इन्फेक्शन हो जाए, इसकी जिम्मेदारी कौन लेता है? सरकार लेगी इसकी जिम्मेदारी?
नाम क्या आपका?
दीक्षा श्रीवास्तव।
अच्छा दीक्षा जी, ये बताइए, ये जो पानी घरों, सड़क का पानी घरों में जा रहा है, इसकी क्या वजह समझ में आ रही है आपको?
इसकी वजह सरकार की है, वही नहीं है,
ड्रेनेज की कोई वही नहीं है, ड्रेनेज का कोई व्यवस्था होनी चाहिए ना कि कहाँ ड्रेनेज होगा, वही
निकासी नहीं है। इसमें मेन सारा रीजन सरकार का ही है। मंदिर बनाने के चक्कर में जितना भी पानी है सारा मोहल्लों में यहाँ पे ही आ यहीं आता है।
बस यही सारा ट्रांसफर कर दिया गया है।
तो हम लोग तो जैसे लग रहा है फेंके हुए हैं सरकार के नज़र में, कोई जिम्मेदारी नहीं है। हम लोग भी जाते हैं, वोट करते हैं, तो ऐसे इस तरीके से हमें छोड़ दिया गया है, तो हम लोग करें क्या?
बहुत परेशानी हो रही है बच्चों के साथ।
जो छोटे छोटे बच्चे हैं बताइए, हम लोग तो दूसरे घर घर आके रह रहे हैं दो दो दिन से, ना खाने का ना कपड़ा है ना कुछ है।
बहुत ज्यादा।
हमारे यहाँ तो सारा फ्रिज, वॉशिंग मशीन, कूलर, बिस्तर, कहते ना बच्चों के कपड़े तक सारे डूब गए। हम लोगों ने जो पहन रखा है यही हमारे पास कपड़ा है।
आपके भी घर में सब डूब गया?
नहीं, ये तो हम
नहीं, ये तो मेरा ही घर
अच्छा, ये
इन्हीं के घर आके रह
है।
आपका घर है, आपका।
रहे हैं
हाँ हाँ,
ये जैसे पानी इतना भरा है तो अब आपके घर से भी हम देख रहे थे अंदर से पानी बाहर से निकल रहा है, बगल वाले।
जी। अंदर है, यहाँ भी थोड़ा थोड़ा पानी था, अभी जाके साफ
अंदर पानी है,
पानी है ये तो इसकी वजह से रुका हुआ है, रोका गया है, नहीं तो इसमें भी भर
हुआ है, सुबह से तो पानी था ही।
नहीं तो हमारे घर में हमारे कमर के बराबर पानी भर जाता है।
जाता। किसी तरीके से बराबर पानी आ जाता है, ये चलना फिरना मुश्किल हो रहा है।
हम लोग ऊपर जाके रहते हैं, ऊपर किसी तरीके से रहते हैं। वो घर आप देखिए, वहाँ पे त्रिपाल लगा के रहते हैं, उनके पास कोई रहने की व्यवस्था नहीं है, छत पे त्रिपाल लगा के रहते हैं।
अब हम लोग के साथ इतनी इतने साल से हम लोग झेल रहे हैं, हर काफ़ी मतलब मेरी तो शादी को पाँच साल हुआ, मैं पाँच साल से ही देख रही हूँ, यही हाल है यहाँ का, और इससे पहले से ही चलता आ रहा है।
सिर्फ दस मिनट बारिश होती है तब ये हाल है। सोचिए अगर एक दो।
ये यहाँ पर पूरा जो इलाका है इसके घर घर की कहानी है। घरों में पानी भरा हुआ है, घर के अंदर जाना बाहर निकलना मुश्किल है। आ, लोगों ने इस तरह से जो एंट्री पॉइंट है उसमें इस तरह से दीवार सी बना दी है जिससे ये सड़क का पानी अंदर ना जाए। अब यहाँ भी यही ऊंचा करने का काम हो रहा है। इन्होंने पहले भी ऊंचा किया था, फिर से ये ऊंचा कर रहे हैं जिससे पानी अंदर ना घुसे।